हेलो डियर स्टूटेंट्स स्वागत है तोड़ा तोड़े अपने योट्यूब चैनल सरव स्टड़ी क्लासस दे उपर ते एस चैनल दे उपर तुसी कर देऊंची पंजाबी विशे दी त्यारी ते तोड़े जानकरी देली दास दिये के पंजाबी विशे देविच मास्टर 470889 एस नमबर दे उपर तो इसाटे ना कॉंटेक्ट कर सकते हूं ते उस पैच नूँ दुसी ज्वाइन कर सकते हूं जी ते आज दे लेक्चर दे विच आपमा करन जा रहे हैं जी कहानी कार परगती वादी कहानी कार दे तोरते जाने जान्दे बहुत ही प्रशिद कहानी कार संतोक सेंगतीर इना दे जीवन बारे, इना दे कहानी रचना बारे, ते इना नुपर्सकार, इना दे सनमान, इना दे सारी लाइफ दे बारे अज दे क्लास दे विच आप डिस्कस करांगे जिन master-kader पंजाबी दे point of view तो, जिन ने भी paper दे विच संतोक सिंग दे point of view तो question बन दे है उसारे अप आईदी क्लास देविच डिस्कस करांगी ता स्टार्ट कर दियां जी अपना इदा लेक्चुर अपना संतोक सिंग तीरदे जीवनकाल तो ता संतोक सिंग तीरदा जीवनकाल है जी 1902 तो लेके 2010 एस वी जाने के नदा जनम होंदा है दो दसंबर 1902 ते इनना दा दिहांत होंदा जी 8 फरबरी 2010 दास देविच इनना दे जनम स्थान दे नसबंदत अपन दो जगा मिल दियां है पहली दा है जी बसी पठाना ए पहला एरिया जिला पट्याला देविच पेंदा सी ते होने जीड़ा एरिया है जी फतेगड साहिब देविच होंदा है ए है कसी जी इनना दा नाण का पिंट ते कई किताब बंद देविच इनना दा जनम स्थान दा दाद का पिंट भी मिल दा इनना दा दाद का पिंट है जी डड़ हेडी खनना डड़ हेडी खन्ना ए आउदा जी लोध्या नहीं गिरीए देविच ता ए दो इनना दे जणम स्थान दिना स्वंदत जड़े स्थान हो अपनों मिल दे है अग्या पागल कार दें जिनना दी फैमली बारे ते इनना दे पिता जीदा नाम हैगा जी सरदार इशर सिंग ते इन संतोक सिंग तीरों दे जी दूसरी पीडी दे विच ते दूसरे पड़ा दे ये हे कहानी कार जी ए बलदेव सिंग तालीवाल दे इनसार दूसरे पड़ा दे विच जों दे जी परविर्ति दी गल करिए ता स्टार्टिंग ते ये अपागल कीती है के संतोक सिंग तीर नू पंजाबी कहाणी दा पर्गती वद्धी कहाणी करदी तोरती जाने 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 तेना दी परविर्ती जो अहो पर्गती वद्धी रहंदी है पर्गती वद्धी तहते वह अपनी कहाणीयां दी रचना करदी है प्लस उस तो बिना है मानवद्धी भी है इन्ना दियां कहाणियां दी सोर जड़ी है, हुसमाजवद्धी है, मानवद्धी है, ते इन्ना दियुपर जे अपा प्रवाव पुछिए, ते इन्ना दियुपर माक्स तारी, माक्सवद्धी विचारतार दा प्रवाव है, ए प्रवाव अपनू इन्ना दियां कहाणियां द विच दिखन वस्ते मिल दैं जी ता परविर्ति देत और ते परग्ति वद्धी मानवद्धी ते प्लास इनना दा माक्स वद्धी प्रवाव दुसी याद रखनें जी होना पगल कर दें जी इनना दी पड़ाई दी बारे एहे जड़े संतोक सिंग तीर पंजबी कहाने कार है एहे आर्थिक मंधाली दा शिकार रहे है ना दा परवार ते एकोई जड़ी बहुती एजुकेशे ना उनी हासल कर सके ते नने दस्वी किती है उस्तो बाद इननाने ग्यानी किती हुई सी ए ग्यानी करनतो बाद इननाने कोश समा इनना दे पिता जी दर्जी सीगे ते दर्जी दा किता कर दे सी कोश्य समाय नाने खोद वियोकम कीता है अपना पिता पुर्खी कीता अपना है प्रंतो उस्तो बाद इनने नौकरी कीती है जी अध्यापक दी हुना पागाल करांगे संतोक सिंग तीर दे के उना दे अपने बा एपनी तुलना केसि हुएगोग लिखक दिनाल कर दिलो आ। है जो आप इना या लाइना की ये प्रापर के केडियां लाइना देविच केडियां 17 वरति यह नई अपनी तौल ना वैंगाउग लेख दिनाल कारन देली तो 17 है गी है केंदे जित्थों तिकर तंगीयां का टाँधा स्वाल है महान वैंगाउग नालू में पछे नहीं अग दिया यह उड़त्त हैं। संदोक सिंग तीर केंदे है वि मेरी हर बमारी दा जड़ा अलाज है उन लिखन दे विच है तो केंदे विजे मतल मेनों की बमारी होगी न तो दवाई न ठीक हों दी वजाए कादी न ठीक होगी लिखन दे ना तो ए जड़ी महान तो कह ये तुसी याद रखनी है पेपर दी पाइट आव ये तो केह संतोक सिंग तीर दिया वरतियां हुई याँ सत्रा ने के उन दी हर बमारी दा अलाज हो अपने लिखन दे विच दस दिया जी खोरेना दीक पर सिद को टेशन है जिड़ी इनने अपनी रचना मिश्षी दाणे दे विच लिखी हैगी है तप इस से दाणे दो ना हो जो दिना करती है लेखक दी तुलना हो जोदी ना करती है जिमें एक जोदा महान होंदा उससे तरीकिना लेखक भी महान होंदा है तो कहन दे है वी जे मेरी नेड़े कोई लेखक है गए तो मैं ये फील कर दे है कि मेरे नेड़े किसे जोदा होंदी ब्रापर है एभी 17 जडियां ने है संतोक सिंग तीर दिया ने एस तो भी ना ए अपने आपनू जड़ा है गया सरब संजा लेखक मन दे है एक खोद कहन दे है कि मैं हिंदू भी यां ते मैं सिख भी यां एस गल तो कई वदवान ए मन दे है कि जड़े नदे पिताजी सीगे उसी के सरदार इशर सिंग सिंग जानी के हो सिख परवार नो बलाँ कर दे सी ते नदे माता जीदा नाम अपनू मिल दे है जमना देवी जड़ा के हिंदू दरम नो बलाँ कर दे ते कहन दे भी जड़े नदे दाद के सीगे हो सिख परवार चो बलाँ कर दे सी तो जड़े नादे नाणके सी यो हिंदू परवारतों बलाउं करदे सी एससे करके कहने आपने आपनों हे पाईचार रिक्साई दा कहानी कार मन दे आ तो कहने आ कि मैं हिंदू भी है तो सिख भी है गाँगा इस तो बाद आपा गाल करांगे जिनना ने पत्तर कारी दा कारज भी कीता है गए तो पत्तर कारी दा कारज जिनने कीता है जि प्रीत लड़ी मैगजीन दे लई जड़ा गुरुबक सिंग प्रीत लड़ी दा मैगजीन सीगा उदे वास दे नाने पत्तरकारी कारज कीते है अग्यापा गाल कारदे है जी परवावदा जी में तुसी जान दे हूँ कि कोई भी महान कहा नहीं का रहा है कोई भी महान व्यक्ती है तो दे पिछे कोई नहीं की माटिवेशन हूँ दी है किसे दा उनने अफेक्ट लेया हूँ दै ओ किसे दे शब्दाबली तों किसे दे जीवन तों जीवन जाच तों परवावित होके आपने काम दे विच महान बंद है तेस्ते त्रीके दनाडे संतोक सिंग तीर है इननने परवाव कभूले आजी गुर्बाक्ष सिंग प्रीत लडी दा इननने गुर्बाक्ष सिंग प्रीत लडी नू साहितिक गुरू मनने है पेपर कोश्यन आजे के संतोक सिंग तीर ने अपना साहितिक गुरु किसनों मनने हैं ता साहितिक गुरु एनाने मनने हैं गुरबक्ष सिंग प्रीत लडी नू इस्तो बाद है मोहन सिंग ते सांत सिंग सेखों इन्ना दा भी प्रवाब कभूल दे हैं ते तिन लेख के गुरवक्ष सिंग प्रीत लड़ी, मोहुन सिंग, संत सिंग सेखों, जिनना दाइ प्रवाब गभूल देया है, ते इनना तिनना दे विच्चों अपना साहितिक गुरु मान देया है, गुरवक्ष सिंग प्रीत लड़ी नूँ, तब पेपर दे पॉइंट पार्टी दिना जुड़े रही है, कम्योनिस्ट पार्टी दिना सबंदत जड़ियों न दिया रचनावाँ भी मिल दी है, ते अपनिया कहाणियां दे विच्वी इनना दी कम्योनिस्ट पार्टी दी जड़ि सोरा हो, दखाई दिन दियेगी है, ता इनना दा संतोक सिंग त इरदा कमयोनेस्ट पार्टी दिना डूंगा जड़ा हैगा हो सबंद रहागा अगे जी सितकार वजों की अख्या जानदा है एक वेशन मास्टर केडर दा फेवरिट होंदा है उदे विचो पुछले जानदा है केस लेखकनू की कहा जानदा है तर सबता पहला देखो जी संतो इस तो बिना इनननु पेंडू जी बंदा महान कोश के हा जानदे क्योंके इननन्य कहानियां देविच कसान, मस्दूर, नीमन वर्ग दे जड़े लोक है उनना दा जिकर किता गया है जडिया आर्थिक तंगीयां तुरशिया ने हेटले वर्ग दियां उनननु बेश कीता ग अपने रचनावाज़ियां लिखी हैं तेसे करके ननु अख्या जान्दा है गै पिंडू, जीवन्दा, महान, कोश इस तो बिना संतोक सिंग तीर नु सूजवान ते सूर्मा साहितकार अख्या जान्दा है सूजवान ते सूर्मा साहितकार ननु अख्या जी कलम दा सूर्मा चाडियां दा सूहा फुल एवी संतोक सिंतीर नू के है गया ए अख्या जी डॉक्टर एस्तर सेम ने चाडियां दा सूहा फुल सलेटी सडक दा टोटा एवी ननू के है ए सलेटी सडक दा टोटा इननू तखलस जा इननु सत्कार वजों अख्या है गया ब्रह्म जिंग दीश ने ता पिपर दे पॉइट आफ व्यू देने इस सारे तुसी याद रखने है कि इननु केडे वदवान ने केडे नाम देनल सत्कार रहा है जी उनना पागल कार दियां जी के संतोक सिंग तेर दियां कहाणियां दा विशा की रहेंदा है गया तो उनना दा विशा है गया जी पेंड दे निमन वर्ग दे लोग जड़ा पेंड़ दा निमन वर्ग है, जड़ा गरीब मजदूर ने, किरसान ने, दलत लोक ने उन्ना दा जिकर किता है नने अपने कहाणियां देविच तो उन्ना दिया कहाणियां दा जड़ा केंदर बिंदु है, उधिकल कर दिये, तो उन्ना दिया कहाणियां जड़ा केंदर बिंदु है, उधिकल कर दिये, तो उन्ना दिया कहाणियां जड़ा केंदर बिंदु है, उधिकल कर दिये, तो उन्ना दिया कहाणियां जड़ा प्रूत्रा तलनू अधार बना के भी उन्हाने गाल कीती है कि ये नीमन वर्ग दे लोग, दब्बे कुछले लोग कांदी गाल कीती है संतोक सिंग तीर ने अपनिया कहाणिया दे विच। सिट्टे आं दे शान दूसरा इन्हाने खानी संग्ड़ दूसरा इनना दा कहाणी संग्ड़ पनमल दे जि स्वेर हून तक जड़ा के 1955 विच। इस तो बाद इनना दा अगला कहाणी संग्रे मेरियां श्रिष्ट कहाणियां ये 1980 विच परकाशित होंदै उश्या पैन जी चुप सन 1990 विच परकाशित होंदै पक्खी कहाणी संग्रे इनना दा मोस्ट इंपर्टेंट जीनू साहित अकेटमी पुरसकार भी मिले हैं 2009 विच परकाशित होंदे इकन ये कवंजा कहाणिया होंदी है 2002 विच परकाशित होंदी है खबे पक्खी आनन दा कहाणी संग्रे है लिढदा अगर किसे नूँ वैसे प्रकाशन साल ते जड़ा कताब बने नाम है कहानी संग रहे हैं ते नाम याद नहीं हुंदे तसानों तुसी कमेंट बक्स से विच दास देओ फिर तानू मैं जड़ी ट्रिक क्या हुवी करवादूंगे अग्याबा गाल करने जी प्रसेद कहाणियां दी किडियां किडियां कहाणियां ने जडियां वहुत ज़्यादा प्रसेद रहेंगे सब तो पहली कहाणी है जिनना दी कोई एक सवार एस कहाणी दा विशा की है ये दे विच कुझी वाद करन मशीनी करन दे करन जड़े बदला आये ने ते मशीनी करन ओन दे नाल जड़ा गरीव मजदूर से गा ओधी हालत दे विच पहला नलो किवे नगा आ रहा है ओधी तर अपनु बारू टांगे वाला मिलता है गए तो वजरा तांगा वाकी आवदा जड़ा जीवन दा निर्भा आहू करते है तो जड़ो टांगा लेया कि लोंदा है तो हो स्वारियान वाज़ा मारदा जम्या पाम देख दे ये विटांगे अले के में गठे करते है गया स् किनना चे रो खड़ा रहेंद है वो सोच दे भी मैं तांगे ते मितलब आवदी जड़ी है गेड़ा ला क्यों मेरी निमेंत लगओ होवे ना ता होवे यह होजे के जड़िगा स्वारिगां वद्त वद्त हो जाना तो बास से जड़ों सेम एडरस ते जान दा होगा दे या ड्राइवर तो सारी आश्वारिगां उत्त तांगे तो उस्तों बाद वचारा जड़ा बारू तांगे याला है वो मतलब बहुत परिशान होगा यह है क्योंकि उने आवदे जीवन दा नर्बा उनना स्वारिगां त बास सा बारं गे साधन आगे तो उनना साधन देना जड़े गरीव लोग से जड़े इस तरिके दे कामकार दे से तो बुरी तरह न पीडे जान दे है एवएं ता विशा है गे कोई एक स्वार कहाणी दा इस तो बिना एक है याद रख्यों के इस कहाणी नू जड़ा रूस रोसी लेखक चेखव दी कहाँदी कहाणी गृफ तेak चेखव दी कहाँदी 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 निटोगता 1 creed अगली कहाँदी पगल कर देन जी श्वेर हों ये इस कहादी दा विशौना नहीं ले आहाँदी के एक गृफ आपसी पाई जारा गसार जाय ते आपसी प्यारा नू पेश कीता गया है दो विशे शोय नेना ने स्वेर होन तक कहाणी दे विच एक कता एगा के जड़ा गरीब हो दी माड़ी हालत नू के कि में हो हड़पान में मेनत कर दे है ते फेर भी ओर आत नू जैन दी नीद नी सौं सक दे दूसरा विशे यह है कि सारे लोग कठे हो के शात दे उपर सौंदे है जड़े पेंडू लोग ने ते ओ उन्ना दे आपसी प्यार नो पेश कीता गया है होंदा एए है कि जड़े इस कहा निंता पाततार है चन्नन सिंग वो सारा दिन दे आडी करके आऊँदा थे शाम नू जदो हो सौं लाग दा है तक ओठे द उपर आवदा मंजा हो लेके जांदा है उथे कदे उन्हों मच्छर तंग कर दा है कदे उन्हों गर्मी तंग कर द दुखी राद कटन दा जड़ा सफर है ओ ब्यान कीता गया है गया स्वेर हूं तक कहाणी देविच तेदा पात्तर है गया जी चंडन सिंग इन्हों दुसे याद रख्यों अगली कहाणी अपा गाल करांगे जी सांजी कांद जड़ी सांजी कांद कहाणी है कि एदा विशा ए रहा है कि जड़ी जड़ा पदार्थक पदार्थक चीजां पिछे जड़ी खून दी सांज है उन्हों हुमेश्या बनी रहती है ओ कदे खत्म नहीं हो सकती मतलब जी अपा कदे पैसे पिछे पए भी है गया तक कोशे समय बाद आपनो अपने खून दे रिष्टे जड़ी ह पातर नाम है जिए दे वेचा दरबारा ते दूसरा दा पातर है कपूर उन्हा दोना दी जड़ा मी आजांदा दे मी बैंदे नाल जड़ी सांजी कांदा हो डग पेंदी है तो सोचदा है वी दोने प्राम आनु कठे होके अगा जड़ी कढ़नी चाही दिया पर कदे दरब पूराणी मनदा को दे कंद दे विशे देवाँ पर बहुत लड़ाई हुं दिया साझी इत्तों की गल से नहीं हं दिये के पावे उन्ना दे वेच कंद पिछे संदी कंद पिछे बहुत अतदी लडाईए प्रम्तू जडी उननादी पाइचार क सांज है, जडी उनना दी प्रावान देविच खून दी सांज है ओ जडी है वो बर्करार रेंथी है। सांजी कांदा दे विच अगली है जी उना दी पेट वाली गल इना सारियां कहाणियां दे जे पाविशेदी गल करिये ता सारे पेंडू तरा तल दे विचोप जी होई हैं पेंडू लोका निया वक्रियां वक्रियां समस्यां वानू पेश कीता गया है संतोक सेंग कहाणी कार अपने हैं कहानियां दोplत, जड़ी पैद-वाली गाल है, एदसी गई है कि जड़े पिंड़ां दे लोक है, उन्हां दा खुले उडूले सबा दी गाल कीती गई है कि उन्हां दे कोई भी गाल हजम नी होंती। मतलब चैह मैं पिंड़ां लीडीश होंती हैं तो सारे लोकां देवेचे फैल जन्दी है ये दे पात्र हैगे जैलदार दे कुड़ी हर परकाश परमिंदर विरकांदा मुंडा तिलकू, सुचालहार राम सिंग, फॉजी, पजनो बंतू, नंदू ये सारे इनना दे पात्र हैगे हुँदा की है की जड़ा परमिंदर विरकांदा मुंडा हुगली जो लांग दा है ते हर परकाश कुड़ी है जड़ी उन्हों देख दी है ते एस गाल नूँ कोई पात्र देख लेंदा है गांदी, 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 गां असाले लाला के वदा चड़ा के गल नो दास दे रहेंदे है, ते कहींदे यह है कि सिर्फ मैंनू ही पता हार परकाश ते पर्मिंदर दी गल नो तुसे गानी किसे नो दस नी, पर कहने धा खाणी कार कहांदा भी कार देख रहांते हैं, जड़ि उ पेत अली गल ला जा न, वो पेत बणके सार इस कहाणी देविचु तेदा पत्र है बख्तार सिंगु जड़े दा पत्र है बख्तार सिंगु और मैं रूप देविच कहाणी नूपिश करद है। ता कम्योनिस्ट पाटी देविच जड़े कामकार नले बंदे है उन्ना देच रित्तर नूपीश कर दी कहाणी है नादी शिराब दा गलास। अगली दी प्रसिद कहाणी अपनो मल दिया जड़े डाकू जड़े नादी डाकू कहाणी है गी है ए उन्नी सो अननजा देविच लिखी गई कहाणी है जीदा जिकर तीर ने संतोक सिंग तीर ने खोदा दिस्वय जीवनी देविच पीत है वो केंदे वी एस कहाणी करके मैंन साहितिक स्वय जीवनिया भी लिखी है अनवाद भी किते है काव संग्रह भी लिखी है नावल भी लिखी है प्रंतु जड़े उन्ना नो प्रसिद्धिया हो कहाणी का औरती तो अरती मिली है प्रसिद्धिया लिखन करके ही मिली है ते जेता नो पेपर्च कोश्चन आजे क क्यों नानू अचन्चित्ती प्रसिद्धी जड़ी ओक इस कहाणी तो मिली है तो नानू डकू कहाणी तो मिली है ते ए नाने आपनी स्वयजीवनी देविच खोद जड़ा है ओ जिकर कीता है तई दे विच होंदा की है इस कहाणी दे विच एस कहाणी दा विशा लेया गया जड़ी पैपसु मजारे दे विच पहली वार किशनगार दे विच गोली कांड होया सी पंजाब पलस दे वलों गोली जलाई गया सी किशनगार दे विच ओस चीज दा दे विच जिकर कीता गया जड़े पैपसी मजारा करनवाले है उन्हाँ नू डाकू कहा गी है इस कहाणी दे विच ए हैगा जेदा विशा अगली खाणी दिजैकर अपा गल करिये ता मंगो एक कहाणी जड़ी है कि यह हो पशुमा मान सकता है उनू पेश करती है इस कहाणी देविच दो गावाँ दी कहाणी है एक गावाँ हैगी है सोमा ते दूसरी गावाँ हैगी है ना दी जड़ी है मंगो जड़ी है मंगो गावाँ ए पहला तोसकर बरकरार हुंदी है तो वो काराल एक नवी गाणू ले आओंदी है यानि के हो सोमा गाणू ले आओ पश्वां दे विच्वी दखाई गई है यह बेश कीता गया है धानेकार बरलू कि जड़ा इर्खा न ओकले इंसान दे विच्वी नी हुनदा मनुख दे विच्वी बरकरार हुनदा है प्रन्तो इर्खा एंड दे उपर जाके खत्म हो जानदा है सेम अपने मनुखी जीवन पश्मादी जीवन दे विच्वी हुनदा है तो जड़ी मंगो है कि आ सोमा तो बहुत इर्खा कर दिया वि मैं सीगी तैने ने होर गाला कि मनली वह मतलब होदे न कोई विच्वी जड़ा भेवा हो सही नी करती पर एंड दे उपर कि हुनदा है इनना साड़ा कर दिया हो त पर एंड दे उपर जड़ी नवी गाले अंदी हूं दिया सोमाव मर जण दी है ता फिर जड़ी पहला ली गया है जड़ी के मंगु है जड़ी उन्हों पश्तावा होंदा है अगली अपा कहाणी दी कहल कर देजी संतोख सिंह तीर दी अपना देश यदे वेचे दखाया गया है कि जड़ी देश दे वी चपपा रहनी है उससे देश देनाली जड़ा प्यार अपना बन जानते यदा पत्तर हैगे नरंजन सिंभ ओ बार चला है जो नू अपने ऐदर दे देश देनाल यानि के इंडिया देनाल प्यार है पर उदे दो बच्चे हुंदे है, हरिंदर ते गुरिंदर, जिनना नू कनेड़ा देवेचे हैरी ते गेरी नाम दे नल बलाया जांदे, ओ दोनने बच्चे आपने पिता नरंजन सेंग दे नाल इदर पारत देखनाओं दे है, नरंजन सेंग की चौन दे है, कि बच्चे आन अपने देश वापस चलिए ता एमें एस त्रिक्के देनल एस कहाणी दा विशा है जी के हरेक नू आपना देश वदिया लगदा जड़ा नरंजन सेंग है उपारत देविच जम्मया पले है तो नू पारत आपना देश लगदा जड़ा नू पारत आपना देश लगदा जड़ी परसेद्ध कहाणी है जड़ी ना दी पक्खी कहाणी है एहे बहु ज़ादा मक्बूल होई है येनु साहित अकेडमी पुर्षकार भी मिले है येदे वेचा दो पातर है एक पातर है मनमोन सिंग तो दूसरा पातर जड़ा है नहेंक सिंग जड़ा इधा पातर है मनमोन सिंग उनना दा बच्चा चक्क्या जान्दै यानि के सिख बच्चे इन्हों अगवा कर ले जान्द है ते उधे वदले देवेचे हो फरोती मंग दे है पैसे मंग दे है ते जड़ा मनमोन संग दा परवार हो बहुत ताने पेटे हुन्द है आपने मनमोन संग दा पोतरा हुन्द है जड़ा चक्या जान्द है ओस पोतरे इनों शड़वान देली तह एस कहानी देवेचे जड़ी पक्खी है ओहो एक संकेत देत आरते वरती गई है गी है एस कहानी ना जेकर विशे दी गल किती जावे तहे पंजाव संकट देनार सबंदत कहानी या ना दी पक्खी कहानी अगली आपना दी कहानी दी गल करिये तो है गिया जी एक सिधारन आदमी जड़ी इनधी एक कहाणी है एक सिधारन आदमी तेदे विच ए विशा पेश किताँ गया है कि कोई बंदा वधिया होन भै पर जड़ी हालाथ है ओनुँ कहे जाको करन वस्ते मजबूर कर दें तह येस कहानी दे विच पाते रहे जी, जॉना ते बचना, ये दोमे प्रा होंदे है। जॉना ते बचना, इना धी थोड़ी बहूती लाखदार चाल दी है, जड़ा सद्दा सिंग होंदे। जोना जड़ा है ये बहुत वधी अस्वादा बंदा होंदा है प्रंतु जड़ा सद्धा सिंग हो अडब होंदा है ते इनना दी करसानी मामले दे उपर बाट दे उपर पानी लौन दे उपर इनना दी आपस दे विच जड़ी है हो तू तू मैं मैं हो यांदी है जोना दे ब उस्चे दे वेच्छो ना दू सद्धा सिंक दे कई वाईडी है ते सद्धा सिंक दी जड़ी मौता होसी हो जादी है। कोश गलत काम करन वस्ते मजबूर कर दे है इमें दा विशा है जी एक कसदारन आदमी कहाणी दा अगली ना दी कहाणी है जी मेरा उचड़ा गवांडी जड़ी के दसमीं क्लास दे विच लगी भी हुं दी सी इदे विच जड़ा 1907 दी वांड़ दे समें देश अजादी तो पहला कि में जड़ा है गया हो उथल पथल होई है सिख्वा मुसलमान आदी पाकिस्तान तो इदर आए निसिख जड़े मुसलमान परभार सी के वो इदरों उचड़ के पाकिस्तान दे विच गई है ए ओंधा विशाएद विच पेश कीता गया है मेरा उझजडऊ गवाट्डी दे विच अगलियां इनद ियां कोछ होर जिर यांपरसेद कहाणी है चांदी दे पईये बदली होई हवा यवि इना दी पंजाव संकर देना जवादत है इनना दे नाम तुसी याद रखने है जी होर इनना दे कहाणी है कि कर्दे विच गवाची हुई परी कर्की गहल जोडिया जग थोडिया रंग विच पंग इनना दे पर सिद कहाणी है इनना दे थोड़ी थोड़ी डटेल इना दे पातर इना दे फिशे ते इना दे जड़े नाम है उद उसी पेपर देह वाले देना में याद रखड़ी हैं होना पागल कर दे हैं जिना दे होर रचनामां दी कि होर किडियां किडियां रचनामां मिल दी हैं संतोक सिंह थीर जी बारे पःले इंगाल करी, ये एज आहें लेख का.. जनाने संपाध ना कारज कीती है पत्तरगारी कीती है सफर नामें लीखे और वाद लीखे आ, ते कहाणी संघ्राया लीखिया है तो इना जड़े प्रसेद कहाणी संग्र है, उना दे बारे गाल करांगे अपाइदे लेक्चर देवेच, इना दे कहाणी संग्रा वैसे अपनू जेकर आपा मास्टर केडर पंजाबी दी गाल करिये, तो ओथे अपनू ऐजा ही कहाणी कार लगगे होई है, प्रन्तु जेना कोई होर रच नामा करके पुच्छा जा सकदा क्वेश्चन, तो ओव सवार ले देनाल तुसी ना नू थोड़ा जैक वरित्यांच रखना है, के एक काव संग्रा जड़े है गयो संतोख संग्रा दी अपनू मिल दिये, तो गुड़ियां पटोले, काव संग्रा ना दा चाली तो बाज शुरू कीती है, तो उना दी पहली कहाणी संतोख संग्रा दी इर्दिक कोवारी टी सी सी गी, ये भी दुसी याद रख्यों, उना पा काव संग्रा दी गयल कार रहे सी, गुड़ियां पटोले, उनिसो चताली दे विच आउंदा काव संग्रा है, फिर अगदे पते उनिसो शत्तर दे विच काली बरफी, उनिसो असी दे विच आउंदा कारी संग्रा रहे है, जड़ा इना दा एक काव संग्रा है, जी काली बरफी, इदे विच संतोख संग्तीर ने विद्रोही विचार पीश कीती है, जमें इनियां कोश्रिणियां तुकाने ह खुआ बहुत परसेद है, जिम्हें तो काहा है गी हैं, कदे ताराने विच विच जानों हट गी है, होना पाणू देग तेग जडी है, वह हासल करन दी जुरूरत है गी है एवे दे विचार पेश कर देना दी कविता है गी है जडी काली वर्फी है जी अगला इनना दा काव सिंग रहा है अपने कुलाँ दा संजीवनी 1983 देविच परकाशित होंदा है सिंगाँ वाली ये भी 1983 देविच परकाशित होंदा है अगला काव सिंग रहा है इनना दा है आन वाला सूर मा 1985 देविच परकाशित हो रहा है जदों असी आवांगे ए इनना दा कावसंगरे 1988 दे विच वांदे इनना दे कोश परसेद कावसंगरे जिनना दे नाम परकाशन साल दुसी ते आंच रख सागदे। अगली इनना दे रचना होदिये जे अपने कोले सफर नामा रचना ता संतोक सिंग तीर दा सफर नामा पन मिल दे मेरी अंगलेंड जात्रा जेकर आपना दी नावल रचना दी गल करिये ता संतोक सिंग तीर ने नावल रचना दे विच वी अपनी कलम अजमाई कीती है तोना दे कोश परसेद नावल है जिमें के मैंनू एक सुपना आया शिराबी जाँ दो फूल यादगार ए है गया ना दे नावल इस तो बिना अतीत दे परशावें हिंदोस्तान हमारा ओ देन नमा जमान ए अपड मिल दे जिन नावल ना दे अनवाद दी जे करपा गल करिये तक कबीर रचनावली जड़ी पुस्तक सी उधा अनवाद की तैसंतोक सिंग तीर ने स्वयाजीवनी दी गल करिये ते इनाने दो स्वयाजीवनीयां मिली है लिखियां है गिये एक के ना दी स्वयाजीवनी है जड़ी कि है ब्रहसपती दूसरी इना दी स्वयाजीवनी अपनों मिल दी है मेरी कलम जड़ा साहितिक स्वयाजीवनी ओना दी मेरी कलम है ते जड़ी अपने जीवन बारे इन्हाने स्वयाजीवनी लिखी है वो है गया ब्रहस्पती साहितिक जीवन मेरी कलम दे विच्चों इंकोष जड़े वचार ने आवधी कलम दे बारे नाने पेश्ट कीते हैं ओ आपना तो डिना उपर डिस्कस कीते भी है जी अग्या पागाल करांगे ना दे पुरसकार ते स्रमान इनने हे परसेदते मकभूल कहानी कार होएने तो जड़े इनननु पुरसकार मिले है उनना दे पागाल कर दे पहला इनननु पुरसकार मिले है गागा पक्खी कहानी संग्रे दे ले जड़ा पक्खी खाणी संग्रें 1990 में देवेचे परकाशित होया 1990 में देवेचे संतोक सेंगतीर नू एस कहाणी संग्रे दिले साहित अकैदमी पुर्षकार मिल दन्नानू पक्खी कहाणी संग्रे दिले 1990 देवेचे नानू शरोमनी साहितकार दापुर्षकार मिलेया है गये 1980 देवेचे नानू पाशावेपाग पंजाब देवलों सनमान मिलेया 1989 देवेचे नानू हीरा सिंग दर्ध इनाम मिलेया 1982 वेचे नानू नागमनी इनाम प्रापत होया इस तो बिना कोश्य उनिवस्टीज ने जिना ने इननू लाइफ टाइम फेलोशिप दिती है 1903 दे विच पंजाबी साहित कैदमी फेलोशिप मिली है इननू इस तो बाद जे कर अपा गल करिये तब पंजाबी उनिवस्टी पटे आला वलो ते पंजाबी साहित सबा दिली दे वलो इननू लाइफ फेलोशिप मिली होई सी इस तो बाद जड़ी साहित कैदमी लदे आना है जड़ी की करतार सिंग तालिवाल पुर्षकार जिन दी है उनना दे वलो, साहित के अद्मी लो दे आना दे वलो इननानू करतार सिंग तालिवाल पुर्षकार मिले है एस तो भी नैलानू और भी पुर्षकार मिले है प्रंदु जेकर अपां मास्टर गेटर दी गल करिये तो ओस ते पाइट आफ यू तो ए सारे पुर्षकार इना दे इंपोर्टेंट है इना नो तुसी याद रखने जी अगे आपा गाल कार दें जी टिपनिया के कोश विदवाना ने संतोक सिंग ती इर बारे टिपनिया कीती है उन्हाने आख्या के पर्गतिवादी सोच रख दे है पर्गतिवादी कहानिकार आपा मन्ने संतोक सिंग तीर नो उससे दी गाली ही डॉक्टर हरपजन सिंग ने कीती है उन्हाने कहा के तीर जड़ा है हुँ अगावदू लेहर दी उपज है ए टिपनिया नदी डॉक्टर हरपजन सिंग ने संतोक सिंग तीर नो एक किसने के तो वाख्या है का पर्गतिवादी आपना सारा लेक्चर आज दा संतोक सिंग तीर जबारे अमीद कर दिया हैं कि तानू ये लेक्चर पसंद आया होगा, जे कर तानू लेक्चर पसंद आया, तेनू लाइक ज़रूर करेओ, प्लस आव दे फ्रेंड्स देनाल शेर ज़रूर करेओ, तांके इंपोर्टन इंफर्मेशन उना तक भी मौच सके, ते साथे चैनल न तांके तानू नेक्स्ट वीडियो दे इंफर्मेशन मिल सके, तानवाजी तो डासा रहां दा, बहुत बहुत